Good evening. UP BEd 2021 के सभी कैंडिडेट का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है और वो ये है कि आवेदन की तिथि बढ़ने वाली है। UP BEd 2021 में आवेदन की तिथि बढ़ेगी। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में पूरी खबर विस्तार से। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश संयुक्त बीएड परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की कम संख्या को देखते हुए लखनऊ विश्वविद्यालय आवेदन की अंतिम तिथि को बढ़ाने पर विचार कर रहा है। आवेदन की अंतिम तिथि 15 मार्च निर्धारित है, जिसे 31 मार्च तक किया जा सकता है। पंजीकरण तो काफ़ी संख्या में हुए हैं, लेकिन फीस जमा कर आवेदन पक्का करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी कम है। इस वजह से डेट को बढ़ाया जा सकता है। आवेदन की तिथि बढ़ाने की एक वजह और भी है और वो ये है कि आवेदन करने में अभ्यर्थियों को कई तरह की समस्याएं आ रही हैं। विश्वविद्यालय द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर पर अभ्यर्थियों ने अपनी समस्याएं बताई हैं और सबसे प्रमुख समस्या है प्रमाण पत्र न बन पाना। तो इस प्रक्रिया को लेकर सोमवार को एडवाइजरी कमेटी की बैठक होगी। बताया जा रहा है कि उसमें आवेदन की तिथि 31 मार्च तक बढ़ाने पर विचार किया जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी आवेदन कर सकें। आवेदन प्रक्रिया 18 फरवरी से शुरू हुई थी। 19 मई को प्रवेश परीक्षा प्रस्तावित है। अभी तक 3,35,543 छात्रों ने पंजीकरण कराया है, लेकिन शुल्क जमा करके आवेदन पक्का करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या महज 1,58,617 है। तो चूंकि ये छात्र जिन्होंने पंजीकरण कराया है और वो आवेदन नहीं कर पाए हैं, शुल्क नहीं जमा कर पाए हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं हो पाए हैं, तो इसलिए आवेदन करने की डेट को बढ़ाए जाने का प्रस्ताव किया जा रहा है और ये संभव है कि आवेदन की तिथि 31 मार्च तक बढ़ा दी जाए। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। आप भी तैयारी कर लीजिए। अगर आपने आवेदन ना किया हो तो आवेदन कर लें, समय है। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.